हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। AZIM PREMJI FOUNDATION की तरफ से टीचिंग के लिए vacancy का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। साथ में RESOURCE PERSON की भी vacancy है। चार राज्यों की फिलहाल vacancy जारी की गई है। किन किन जगहों पर जो है vacancy है तो आप लोगों को वीडियो अंत तक देखना है, कैसे अप्लाई करना है। निःशुल्क आवेदन रहेगा। सभी राज्यों के कैंडिडेट इन चार राज्यों में आवेदन कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी सैलरी के साथ में आप यहाँ पर टीचिंग कर पाएंगे। क्या प्रोसेस रहेगा, बहुत ही सिंपल प्रोसेस के साथ आप लोगों को बताऊंगी। तो सबसे पहले जो है क्या करना है, ऑफिशियल वेबसाइट पर चले आना है AZIM PREMJI FOUNDATION की, ठीक है। गूगल पे आपको सर्च करना है AZIM PREMJI FOUNDATION dot org. तो ये जो है आपका AZIM PREMJI FOUNDATION का होम पेज आपके सामने आ जाएगा। उसके बाद राइट साइड में देखेंगे आपके पास जो है दो आपको लाइन दिखेगी, इस पर जो है क्लिक करेंगे। कहीं पर आपको करियर या फिर आ, हाँ, या थर्ड नंबर पर लिखा है, आप लेफ्ट साइड में देखें वर्क विद अस, इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट जो है नीचे लिखा है अप्लाई फॉर job. तो आप जो है अप्लाई किसी पर भी कर सकते हैं, मोबाइल पर कर सकते हैं, लैपटॉप पर कर सकते हैं, कंप्यूटर पर कर सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल है। अप्लाई फॉर job इस पर क्लिक करना है। और अब जो है vacancy किन किन राज्यों में है ये आपको जानने को मिलेगा। स्क्रॉल डाउन करेंगे, थोड़ा सा नीचे आना है, हाँ ये आ गया नीचे। तो सबसे पहले देखिए स्कूल टीचर की जो vacancy है छत्तीसगढ़ में, धमतरी छत्तीसगढ़ में है। उसके बाद जो है सेकंड नंबर पर स्कूल टीचर उत्तराखंड में vacancy है। इसमें उधम सिंह नगर इस जगह पर vacancy है, उत्तरकाशी में vacancy है। स्कूल टीचर कर्नाटका में vacancy है, यादगिरी और कालाबुरागी से, ठीक है। rajasthan में जो है टोंक, सिरोही और बाड़मेर में vacancy है। काफी अच्छी vacancy रहती है, कोई फीस नहीं देनी होती है आपको। और इसका जो है बहुत ही सिंपल प्रोसेस रहता है आवेदन करने का। RESOURCE PERSON में आप देखें छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश और rajasthan, इन चार राज्यों में vacancy है अगर आप RESOURCE PERSON के लिए आवेदन करना चाहेंगे। अब देख लेते हैं कि क्वालिफिकेशन क्या मांग रहे हैं। किसी भी जो है एक राज्य का जो है ओपन करके देख लेंगे। जैसे कि मान लीजिए आप छत्तीसगढ़ राज्य में आवेदन करना चाहते हैं तो इसी बॉक्स पर जो है क्लिक करना है, ठीक है। तो ये ओपन हो गया और यहाँ पर सबसे पहले जानेंगे कि ये क्वालिफिकेशन क्या मांग रहे हैं। तो यहाँ पर जो अपॉर्चुनिटी आई है, सबसे पहले ये देखें, primary teacher, pre primary teacher, upper primary teacher, post graduate teacher, इनकी vacancy है। हायर सेकेंडरी के लिए English, chemistry, physics, biology and political science, तो ये सब्जेक्ट आप देख लें अगर आप पीजीटी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। एलिजिबिलिटी जो है प्री प्राइमरी के लिए ट्वेल्थ के साथ में एनटीटी या फिर इसके इक्विवेलेंट कोई टीचिंग ट्रेनिंग कोर्स हो। प्राइमरी के लिए जो है ग्रेजुएशन के साथ में डीएड किया है आपने या बीएड भी किया है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, बीएसटीसी, बीटीसी वाले अप्लाई कर सकते हैं। हायर सेकेंडरी टीचर के लिए मास्टर डिग्री के साथ में बीएड होना चाहिए। आपने इंग्लिश में किया है मास्टर डिग्री, केमिस्ट्री में किया है, फिजिक्स में किया है, बायोलॉजी में किया है या पॉलिटिकल साइंस में, ये सब्जेक्ट है, ठीक है। तो आप किसमें आवेदन करना चाहेंगे, साथ में आपके पास दो साल का टीचिंग एक्सपीरियंस जो है वो होना चाहिए। थोड़ा सा इंग्लिश पढ़ाने की जो है योग्यता, इसमें ज़्यादा जो है कि बहुत ही जो है इंग्लिश आपकी एकदम टू द पॉइंट होनी चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें हिंदी मीडियम वाले भी जो है कैंडिडेट अप्लाई करते हैं। हिंदी की नॉलेज तो कंपलसरी है। क्या प्रोसेस रहेगा आवेदन करने का, तो हम छत्तीसगढ़ की देख रहे हैं, तो इसमें जो है थोड़ा सा नीचे देखेंगे अप्लाई नाउ, बस इस पर ही क्लिक कर देना है, ठीक है। थोड़ा सा नीचे देखेंगे आके अप्लाई नाउ का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे, फॉर्म फिल कर देना है, बस कोई फीस नहीं देनी है, ठीक है। जैसे कि अप्लाई नाउ पर आप क्लिक करके देख लेते हैं किस तरीके का जो है क्या प्रोसेस है फॉर्म फिल करने का। ये देखिए, सबसे पहले जो है पर्सनल डिटेल भरनी है, ठीक है। और आप देखें जो भी डिटेल आप भरेंगे, सबसे पहले जैसे कि स्टार्टिंग में फर्स्ट नेम है, लास्ट नेम है। फर्स्ट नेम में जो है एज पर आधार स्टार लगा हुआ है, जिन पर भी स्टार लगा हुआ है इनको तो आपको फिल करना ही है, जिन पर स्टार नहीं लगा हुआ है उनको आप छोड़ सकते हैं। जैसे कि कंट्री के आगे कुछ नहीं लिखा हुआ है, ठीक है, तो इसको छोड़ दें। सिटी स्टेट नहीं भरना है मत भरिए। पोस्टल कोड आपको भरना जरूरी है, ठीक है। उसके बाद जो है आपकी क्वालिफिकेशन जो है यहाँ पर कंपलसरी है ग्रेजुएशन क्वालिफिकेशन, तो देखिए कोर्स या डिग्री आपने किया है तो इसके आगे स्टार लगा हुआ है, तो ये सारे कॉलम जो है वो आप फिल कर देंगे। एम्प्लॉयमेंट डिटेल, तो ये कोई कंपलसरी नहीं है, इसको छोड़ देंगे। तो मेरा कहने का मतलब है कि जहां पर स्टार लगा हुआ है एक्सपीरियंस बिल्कुल चाहिए, क्योंकि दो साल का जो है मिनिमम एक्सपीरियंस तो मांग ही रहे हैं, इसलिए इस पर स्टार लगा हुआ है, इसको तो आपको भरना जरूरी ही होगा। किस भाषा में पढ़ाएंगे तो ये भी पूछा है, ठीक है। तो ये फॉर्म रहा, काफ़ी जो है सिंपल प्रोसेस है इसका। तो ये छत्तीसगढ़ राज्य का मैंने बता दिया है। इसी तरीके से जो है आप दूसरे राज्य का जो अगर अप्लाई करना चाहेंगे तो उसी बॉक्स पर जो है क्लिक करेंगे और फिर जो है स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ना है। कोई फीस नहीं लग रही है।
तो मेरे वीडियो के द्वारा जो है काफ़ी बच्चों का सिलेक्शन जो है AZIM PREMJI FOUNDATION में हुआ है। तो ये चार राज्यों की vacancy, काफ़ी अच्छी सैलरी जो है इसमें दी जाती है। बहुत सारे कैंडिडेट इसमें ऐसा कहते हैं कि हम फॉर्म फिल जो है करते हैं लेकिन रिप्लाई नहीं आता है। तो ऐसा होता है कि जितनी vacancy है और क्वालिफिकेशन जो है, जितनी हायर क्वालिफिकेशन है या फॉर्म बहुत अच्छे तरीके से फिल किया हुआ है बिना मिस्टेक के, तो ऐसे कैंडिडेट को जो है बुला लिया जाता है। मात्र जो है एक छोटा सा क्वेश्चन या तो रिटर्न में या फिर इंटरव्यू के द्वारा जो है सिलेक्शन हो जाता है। बहुत ही सिंपल प्रोसेस के साथ ही जो है यहाँ पर सिलेक्शन होता है। कोई हार्ड जो है नहीं होता है कि रिटर्न एग्जाम है उसके बाद जो है इंटरव्यू है, वाइवा है, ऐसा कुछ नहीं है। या तो इंटरव्यू होगा या सिंपल सा जो है जैसे मात्र 10 या 15 क्वेश्चन इस टाइप से जो है यहाँ पर पूछा जाएगा, ठीक है। और वही पूछा जाएगा जो आपने जो है अपने सब्जेक्ट में पढ़ाई की है, आपने जो है बीएड में पढ़ाई की है, बस इससे ही संबंधित जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये आप देख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से जैसे ही vacancy जारी होती है आप लोगों को सूचना वीडियो के माध्यम से दी जाती है। दोबारा से आप लोगों को बता देती हूँ, सबसे पहले जो है गूगल पे सर्च करना है AZIM PREMJI FOUNDATION dot org. जैसे ही आएंगे तो आपको राइट साइड में ती-, अ, दो डॉट मिलेंगे, उस पर क्लिक करना है, वर्क विद अस, इस पर आप लोग क्लिक कर लेंगे, ठीक है। और आगे का प्रोसेस जो आपको बता दिया है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.